अगर आप अपना सिम कार्ड आधार कार्ड से लिंक करवाना चाहते हैं, वो भी घर बैठे बैठे तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियोस के लिए। तो दोस्तों, पहले ये बात कर लेते हैं कि आधार लिंक करवाना ज़रूरी क्यों है, ऐसा क्या पड़ा जो सरकार ने आधार लिंक करवाना ज़रूरी कर दिया है। तो मैं आपको बता दूं कि आज से पहले जब आधार नहीं हुआ करता था, उस समय लोग अपनी फ़ोटो आईडी देकर और एक फ़ोटो देकर सिम कार्ड ले लिया करते थे। तो उस समय हुआ क्या कि बहुत लोग ऐसे थे जिनकी खुद की आईडीज़ नहीं थी और उन्होंने दूसरों की आईडी पे सिम कार्ड ले ली, और वो लोग फ़ोन अगर उनका खो जाता है और दूसरा कोई व्यक्ति क्राइम करता है तो जिस आदमी की आईडी होती थी वो पकड़ा जाता था, उसे तकलीफ़ होती थी। तो सरकार ने इसे मद्देनज़र रखते हुए ये नया रूल निकाल दिया है कि आपका जो सिम होना चाहिए वो आधार से लिंक होना ज़रूरी है। तो इसके लिए दो तरीके होते हैं। एक तरीका जो आपको पहले से ही पता होगा कि आपको आपके सर्विस प्रोवाइडर के यहाँ जाना होता है और वहाँ पर जाके बायोमेट्रिक तरीके से फिंगरप्रिंट लगा के आधार वेरीफाई कर लेना होता है। पर दोस्तों, सरकार के निर्देश के अनुसार एक तारीख एक दिसंबर से ये सर्विस चालू हो गई है कि आप अपनी टेलीकॉम ऑपरेटर की वेबसाइट पर जाके ये कर सकते हैं, जैसे कि वोडाफोन, आइडिया, एयरटेल और भी जो भी सिमें हैं, जियो को छोड़ के, क्योंकि जियो पहले से ही आधार से ली गई है और वो आधार वेरीफाइड है, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपको करना क्या है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपका वोडाफोन की सिम है तो वोडाफोन डॉट इन पे जाना है और वहाँ पर वेरीफाई और number विद आधार का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर क्लिक करना है और अपना mobile number डालना है। डालते ही आपको एक ओटीपी आएगा जो कि जनरेट होके आपके फ़ोन पे आ जाएगा मैसेज के थ्रू। वो ओटीपी फिल करना है। उस ओटीपी को फिल करने के बाद वो आपसे आपके आधार की डिटेल पूछेगा, जो कि आपको एकदम सही सही भरनी है, क्योंकि ये कंपलसरी है। अगर आपने गलत भर दिया तो बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। तो आपको आपका आधार number एकदम सही तरीके से डालना है। उसके बाद बात आती है कि आपको एक और ओटीपी आएगा, लेकिन ये डिपेंड करता है ओटीपी किस फ़ोन पे आएगा। जब आपने आधार कार्ड बनवाया था तो उस समय आपने कौन सा mobile number दिया था, उस mobile number पे आपको एक ओटीपी जनरेट होके आएगा, वो ओटीपी आपको डालना होगा। अब कई लोग पूछेंगे कि उनके आधार पे ओटीपी ही नहीं आता या फिर उनके जो आधार है उस समय उन्होंने mobile number नहीं दिया था, तो उसके लिए आप पहले किसी भी आधार केंद्र पे चले जाइए जहाँ पर आधार अपडेट होता हो और वहाँ पर जाके आप अपना mobile number अपडेट करा लीजिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर इन केस आप अपना आधार कार्ड खो देते हैं तो उसे दोबारा निकलवाने के लिए भी आपको अपने आपके फ़ोन की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो आपको वो कर लेना है। जैसे ही आप आधार पे आए हुए ओटीपी को भर देंगे तो आपका जो सिम कार्ड है वो आधार से लिंक हो जाएगा, वो भी बिना कहीं गए हुए। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये सारी जानकारी मिल गई होगी और हमारी वीडियोस पसंद आई होंगी। तो लाइक कीजिए इसे, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में।